जोहार आप सभी को। जितने भी झारखंड के विद्यार्थी हैं जो कि जेटेट आयोजित कराने को लेकर प्रयासरत हैं, उनको मैं बता दूं, आज टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों के लिए एक अपडेट मैं ला दूंगा। एक पोस्टर बन चुका है और मैं आप लोगों को क्लियरली बता दूं कि जिनको श्रद्धा भक्ति होगी वही चंदा दें, मैं चंदा नहीं ले रहा हूं, पहली बात। दूसरी बात, कुछ लोगों ने हाईकोर्ट में इस वैकेंसी के खिलाफ स्टे लगाने की याचिका दायर करने की जो है प्लानिंग तैयार करी है। उनको पैसा जाएगा, मुझे पैसा नहीं जाएगा। अगर आपको भरोसा है उन लोगों पे तो पैसे दीजिए, भरोसा नहीं है तो पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। मुझे एक रुपया भी नहीं मिलने वाला है, ना ही मैं एक रुपया लूँगा। और ये इन लोगों ने पहले भी कोर्ट में केस कर रखा है सीटेट को वैलिडिटी कराने को लेकर। और दूसरी बात, इन लोगों ने पहले भी कोर्ट में केस कर रखा था कि जेटेट का जेटेट परीक्षा की आयोजन करने की जो है जल्द से जल्द सरकार की ओर से पहल होनी चाहिए, तो जो हुई नहीं है। तो आप इनको चंदा दे सकते हो। लेकिन झारखंड शिक्षक भर्ती अपडेट जो है उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन आप लोगों से दरख्वास्त है, प्लीज़ लोगों के बीच अवेयरनेस जगाइए। जो भी 2016 के बाद से बीएड, डीएलएड, जेबीटी, डीएलएड कुछ भी करा है, उन तक ज़रूर जो है ये मैसेज पहुंचाइए कि जागरूक होने का वक्त है, सरकार पे प्रेशर बनाने का वक्त है। क्योंकि आपको पता है कि आपने कितनी मुश्किलात को झेलते हुए जो है पैसे बनाए हैं ताकि आपका परिवार जो है, एक आप जब सरकारी शिक्षक बनो तो आपका परिवार आपके ऊपर निर्भर हो पाए। लेकिन जिस तरह की चीज़ें हुई है पिछले छः सालों में, ना एक जेटेट की भर्ती आई है, जेटेट तो हुआ ही नहीं है, भर्ती अब भी आई है। और भर्ती आने पर क्या कर दिया गया है, पारा टीचर को हाफ जो है इनको जो है रिजर्वेशन दे दी गई है और इनकी सीटें खाली रहने वाली है। मैं आपको गारंटी बताता हूँ, पारा शिक्षक एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। इतनी क्वालिटी वाले पारा टीचर हमारे देश में नहीं है, एक्चुअली हमारे प्रदेश में नहीं है कि ये पास कर पाएँ। आप देख लेना, ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, पहली बात। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि 2016 से कई सारे लोग, मैं बार बार हर वीडियो में यही बात बोलता हूं कि 16 जो जिन्होंने पास किया है, 12 पास किया है, बहुत सारे लोगों की जॉब हो चुकी है और इनकी भी सीटें खाली रह जाएगी, आप देखना। और सिलेक्शन होगा भी ना तो देख लेना कितना कम मेरिट पे इन लोगों का सिलेक्शन होगा, जो कि संविधान के अनुरूप होगा ही नहीं। संविधान में जो बातें कही गई है वो उसके अनुरूप जो है सरकार बहाली नहीं ला रही है। सात सालों से सरकार झकमरा रही थी, क्या कर रही थी सरकार? मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि आपको क्या ज़रूरत थी कि तुरंत आपने नियुक्ति के लिए जो है ये सारे प्रावधान कर दिए। जेटेट बिना लिए हुए आप जो है ये नियुक्ति कर रहे हो, जो कि सरासर गलत है। जो विद्यार्थी लाखों रुपए अपने गवा कर, अब आपको भी पता है कि ये 2030 से पहले झारखंड में शिक्षक भर्ती नहीं आएगी, सात साल आठ साल लगते हैं शिक्षक भर्ती में। तो ऐसे में इस हमारे जो भी प्रॉब्लम है, हमारे जो मुश्किलें हैं, उसे कौन सॉल्व करेगा? हेमंत सोरेन सॉल्व करेगा, ये बीजेपी सॉल्व करेगी, कौन सॉल्व करेगा? अभी फ़िलहाल एज ऑफ now जिसकी सरकार है, सवाल उसी से पूछा जाएगा। जी हाँ, ये बकलोलवा से ही सवाल पूछा जाएगा जिसका नाम है हेमंत सोरेन। याद रखिएगा, अगर जेटेट की परीक्षा नहीं हुई तो इस इंसान से बार बार सवाल पूछा जाएगा कि तुम लोगों ने हमारी ज़िंदगी बर्बाद की है। वोट डालने से पहले एक बार याद रख लेना कि आपके साथ इसने क्या करा था। बाकी आप अपनी लड़ाई लड़िए। और जो अपडेट है वो मैं आप लोगों को बता दूं, देखिए आपके काम की है वैसे नहीं। अब जो है सात साल तक की छूट मिल जाएगी, क्योंकि सात साल जो है झारखंड में बहाली नहीं आई थी। सात साल एज रिलैक्सेशन जो है कर दिया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। कुल मिलाकर मोटा माटी बातें यही थी। अधिकतम कट ऑफ का जो उम्र डेट है वो एक अगस्त 2016 रखा गया है। सरकार ने जो है एज बढ़ा दी है, जो कि अच्छी बात है। देखिए, सरकार का विरोध करने का मतलब ये नहीं होता है कि सरकार के हर मुद्दे पे, हर फैसले पे जो है सवाल या प्रश्न चिन्ह उठाए जाएं। आपसे मैं पूछता हूं कि क्या जेटेट एक महीने में सरकार नहीं करा सकती और दो महीने में रिजल्ट नहीं आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। सरकार के अंदर जो है कार्य करने की क्षमता है, लेकिन इरादे नहीं है, इरादे नहीं है, जिसकी वजह से ये दिक्कत आ रहा है। जेटेट की परीक्षा ले ली जाए, उसके बाद जो है नियुक्ति परीक्षा जो वैकेंसी है उसकी भी परीक्षा जो है आपको जो है तुरंत देखने को मिल जाए दो महीने के बाद, तो क्या प्रॉब्लम, कौन सा पहाड़ टूट जाएगा झारखंड पे? सात आठ सालों में आपने शिक्षक भर्ती नहीं कराई तो यहाँ के विद्यार्थी पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं? तीन चार महीने और विलंब हो जाएंगे तो अच्छे क्वालिटी के टीचर मिलेंगे। याद रखना, जेटेट अगर नया जेटेट लिया जाए तो क्वालिटी वाले टीचर जो हैं उनका सिलेक्शन होगा। जेटेट सोलह और बारह वाले में भी क्वालिटी स्टूडेंट हैं, लेकिन उनकी संख्या कम है, जो कि सच्चाई है, बीटर ट्रूथ है। तो ऐसे में एक जेटेट बिना कराए हुए अगर भर्ती प्रक्रिया ली जाती है तो बेवकूफ़ लोग भी जो है शिक्षक बन पाएंगे, लेकिन सीटें खाली रहेगी देखना, और सरकार जो है इस इरादे पे विफल हो जाएगी। आपकी जो भी राय है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे मैं शेयर कर दूंगा। जिन लोगों की डिटेल्स है, आपको चंदा देना है दीजिए, नहीं देना है मत दीजिए। आपके लाख दो लाख बर्बाद हुए हैं, कुछ और पैसे बर्बाद हो जाएं तो क्या ही दिक्कत है, आपकी मर्जी। मैं पैसे नहीं ले रहा हूँ, मेरा काम है आप तक सूचना पहुँचाना, तो मैं वो सूचना आपको टेलीग्राम चैनल पे पहुंचा दूंगा। बाकी आपकी मर्जी, आप जैसा करना चाहते हो कीजिए, नहीं करना चाहते हो घर में मस्त चिल जो है एसी का हवा खाइए और फ्रूटी पीजिए। Thank you so much for watching this video, have a good day.